जो बुजुर्गों की Pension होती है, वो Pension योजना का पैसा Modi जी के राज में उसको इन्होंने डाइवर्ट करके एडवर्टीजमेंट, अपनी फोटो छपवाने में खर्च कर दिया। आप सबने सुना होगा, पिछले हफ्ते पार्लियामेंट में Modi जी कह रहे थे कि उन्होंने देश को स्कैम फ्री बना दिया, और अभी माननीय संजय जी ने कितने डिटेल में समझाया कि किस तरह हर तरह की योजना में Modi जी के अंडर में स्कैम ही स्कैम चल रहे हैं, चाहे भारत माला प्रोजेक्ट हो, आयुष्मान भारत प्रोजेक्ट हो, और तो और जो बुजुर्गों की Pension होती है, हमारे देश में कई सालों से बुजुर्गों को Pension दी जाती है। बुजुर्गों की जो Pension योजना है, वो Pension योजना का पैसा Modi जी के राज में उसको इन्होंने डाइवर्ट करके एडवर्टीजमेंट, अपनी फोटो छपवाने में खर्च कर दिया। आप दुनिया, आप देश के किसी भी हवाई अड्डे पे चले जाइए या पूरे देश में कहीं भी चले जाइए, आप आपको Modi जी की फोटो हर जगह दिखाई देगी। लेकिन क्या आप ये सोच सकते हैं कि उसमें कई जगह Modi जी की फोटो लगाने के लिए जो देश के बुजुर्ग हैं उनकी Pension का रुपया जो है वो फोटो लगाने में खर्च किया जा रहा है। इतना Modi जी को पूरे देश में अपनी फोटो छपवाने का शौक है। Pension योजना जो है उसमें मामूली दो सौ रुपये केंद्र सरकार देती है। आज की तारीख में जब सिलेंडर बारह सौ रुपये का है, पेट्रोल सौ रुपये का है, दाल सौ रुपये की है, तो दो सौ रुपये में वैसे ही बुजुर्गों को कुछ नहीं मिलता। खुद Modi जी दस लाख का सूट पहनते हैं और बुजुर्गों को सिर्फ दो सौ रुपये की Pension मिलती है। सिर्फ दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार ने उस Pension को ढाई हजार रुपये करा हुआ है। पूरे देश में सबसे ज्यादा बुजुर्ग Pension दिल्ली में केजरीवाल सरकार दे रही है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल अपने आप को श्रवण कुमार मानते हैं। वो मानते हैं कि दिल्ली के सारे बुजुर्गों की जिम्मेदारी उनकी है। वहीं दूसरी तरफ आप देखिए कि बुजुर्ग Pension का जो पैसा है वो Modi जी ने एडवर्टीजमेंट में यूज किया। कई जगह जो बुजुर्ग गुजर गए उनके नाम पे भी Pension का पैसा निकाला जा रहा है, पता नहीं किसकी जेब में जा रहा है। इसकी पूरी तहकीकात होनी चाहिए, इसकी पूरी जांच होनी चाहिए कि किस तरह से बुजुर्गों के नाम का पैसा गलत जगह यूज हो रहा है।
आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर।